vlookup formula Excel के इंटरव्यू में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला excel का फॉर्मूला जो होता है वो है vlookup formula. अगर आपको कोई इंटरव्यू में पूछे कि भाई vlookup formula आपको आता है क्या, तो आप कहोगे हाँ मैंने प्रैक्टिकल सीखा है, मुझे आता है, मैं प्रैक्टिकल करके दिखा सकता हूँ। बहुत सारे लोगों का तो ये प्रॉब्लम होता है कि उनको प्रैक्टिकल भी नहीं आता है, और कुछ लोगों का ये प्रॉब्लम होता है कि उनको अगर थ्योरेटिकल vlookup पूछा तो कुछ भी नहीं आता है कि भाई vlookup की डेफिनेशन बताओ, या vlookup क्या करता है, या vlookup से क्या काम हो सकता है। ऐसे कुछ सवाल इंटरव्यू में अगर पूछे गए तो उनकी तो पुंगी बच जाती है। मेरे कहने का मतलब है कि उनको समझ में नहीं आता है कि भाई vlookup को मैं थ्योरेटिकली कैसे एक्सप्लेन करूँ, या प्रैक्टिकली भी करना है तो उसे डिटेल में कैसे करना है, ये भी आइडिया अगर आपको नहीं है, कल जाकर आप भी एक excel का इंटरव्यू दे रहे हो या ऑलरेडी आप excel में जॉब कर रहे हो, तो आपको vlookup formula detail in detail आना चाहिए, क्योंकि vlookup formula में चार आर्ग्यूमेंट होते हैं, lookup value, table array, column index number, range lookup. इन सब का अलग अलग यूज़ है। लुकअप वैल्यू कब और कैसे देनी है, टेबल एरे कैसे सिलेक्ट करना है, डायनेमिक टेबल एरे कैसे होता है, रेंज कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं टेबल के अंदर, वो भी मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। साथ ही में कॉलम इंडेक्स नंबर डायनेमिक कैसे होगा, मतलब मुझे एक फिक्स कॉलम इंडेक्स नंबर नहीं देना है, जैसे कि टू थ्री फोर, वो ऑटोमेटिक कैसे होगा, राइट, रोज में होगा या कॉलम में होगा, किस तरह से होगा, वो प्रैक्टिकली मैं यहाँ पे डिटेल में समझाने वाला हूँ। साथ ही में जो लास्ट आर्ग्यूमेंट होता है vlookup formula में, रेंज लुकअप, वो कब और कैसे देना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि यार एग्जैक्ट मैच मतलब जीरो दे दो काम हो गया, अगर vlookup formula आपको आता है तो, तो वो लोग एग्जैक्ट मैच ही यूज़ करते हैं, लेकिन अप्रॉक्स मैच का भी बहुत सारा यूज़ है और वो प्रैक्टिकली इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। हमारी फार्मूला सीरीज चालू है जिसमें अभी इंपॉर्टेंट फार्मूला मैं कवर कर रहा हूँ, वो है V lookup, vertical lookup formula. तो अगर आप इंटरेस्टेड हो vlookup formula के बारे में डिटेल में जानने के लिए तो ये इन डिटेल वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश excel tutorial चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। लेट्स बिगिन. दोस्तों आप सीखना चाहते हैं vlookup डिटेल में, पहले vlookup यानी कि वर्टिकल लुकअप, ये तो आपको भी पता है, बच्चा बच्चा जानता है। मेरा कहने का मतलब ये कि जो excel सीख रहा है वो बच्चा जानता है कि वी मतलब वर्टिकल लुकअप, लेकिन इसकी डेफिनेशन क्या होती है ये पहले मैं बताना चाहूँगा। यहाँ पे अंग्रेजी डेफिनेशन आपके सामने दिख रही है, look for the value in the left most column of the table and return the same row value that column number you specify. By default table must be sorted in ascending order. अब ये अंग्रेजी डेफिनेशन सर के ऊपर से गई होगी, लेकिन इसका मीनिंग मैं आपको प्रैक्टिकली जब पढ़ाऊंगा ना तो ये डेफिनेशन दोबारा रिवाइज करूंगा तो आपको समझ में आएगा कि भाई ये डेफिनेशन क्यों है, बेसिकली ये क्या कर रहा है। जब मैं प्रैक्टिकली बताऊंगा कि इस डेफिनेशन से मैं रिलेट करके बताऊंगा कि भाई ये vlookup वैसे कैसे काम करता है जैसे डेफिनेशन यहाँ पे दी है। तो अभी मैं डेफिनेशन नहीं समझाऊंगा, मैं प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, तब आपको ये डेफिनेशन ऑटोमेटिक समझ में आएगी। स्टेप बाय स्टेप मैं दोबारा एक्सप्लेन करूंगा, डोंट वरी। सो ये अंग्रेजी डेफिनेशन क्या है वो हिंदी में एक्सप्लेन करूंगा, डोंट वरी। लेकिन इसका सिंटैक्स क्या होता है, इसका सिंटैक्स होता है, इसमें चार आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। पहला लुकअप वैल्यू, दूसरा टेबल एरे, तीसरा कॉलम इंडेक्स नंबर और चौथा रेंज लुकअप। ये चारों भी सिंटैक्स कब देने हैं, कैसे देने हैं, ये प्रैक्टिकली हम समझेंगे। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि प्रॉब्लम ये होता है, हम vlookup तो सीख लेते लेकिन एक ढांचे में सीख लेते, एक डेटा पे सीख लेते, और जब हम कंपनी के डेटा पे काम करने जाते हैं तो हमें पता नहीं कि भाई इस डेटा के ऊपर ये vlookup हम कैसे लगा पाएंगे। तो अगर ये वीडियो आप एंड तक देखते हो तो मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि ये लुकअप वैल्यू होता क्या है और आपको कौन से डेटा पे कैसे लेना है, टेबल एरे होता क्या है, कॉलम इंडेक्स नंबर होता क्या है, रेंज लुकअप यहाँ तक मैं आपको बताने वाला हूँ। बहुत सारे लोग रेंज लुकअप में बस बोलते कि एग्जैक्ट मैच डाल दो काम हो गया। नहीं, एग्जैक्ट मैच भी होता है, अप्रॉक्स मैच भी होता है और दोनों भी काम की चीज़ है जो मैं यहाँ पे इस वाले पर्टिकुलर वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे excel फाइल में मैं आ चुका हूँ। यहाँ पे बेसिकली मैंने दो अलग अलग डेटा लिया है, दो अलग अलग किस्म का डेटा लिया है जिसमें मैं आपको vlookup एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो सबसे पहले vlookup क्या करता है आपको दिखाता हूँ, एक डेमो पहले दिखाता हूँ। vlookup डायरेक्ट अप्लाई मैं करता हूँ, डेमो दिखा रहा हूँ कि करना क्या है। मुझे मुझे करना है, यहाँ पे मैं एम्प्लॉय आईडी डाल रहा हूँ 1001 और जो भी एम्प्लॉय आईडी मैंने यहाँ पे इस लिस्ट में से लिया है उस लिस्ट के आगे, उस एम्प्लॉय आईडी के आगे जो भी रिकॉर्ड्स पड़ा है वो रिकॉर्ड मुझे यहाँ पे वर्टिकली डिस्प्ले करना है। तो मैं आपको यहाँ पे सिंपली vlookup लगा के दिखाता हूँ। Is equal to vlookup ये फॉर्मूला मैं टाइप कर रहा हूँ, मैं एक्सप्लेन करूँगा, डोंट वरी, पहले देख लो। vlookup मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ, चार आर्ग्यूमेंट्स मैंने आपको बोले थे इसमें आते हैं। जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है lookup value, table array, column index number, range lookup. जैसे आप vlookup टाइप करते हो, ये देखिए ना, जैसे आप vlookup भी टाइप कर लेते हो तो यहाँ पे आपको डेफिनेशन दिखाई देती है। आपको vlookup टाइप कैसे करना है, is equal to V L type करते ही आप देखेंगे नीचे आ चुका है। और उसके बाद आपको क्या करना है, टैब बटन प्रेस कर देना है। जैसे आप टैब बटन प्रेस करोगे ये आप देख पाएंगे यहाँ पे डायरेक्टली vlookup आ चुका है और उसके नीचे यहाँ पे आर्ग्यूमेंट्स आपको दिखाई दे रही है। ये चार आर्ग्यूमेंट्स, ये सिंटैक्स है उसका, और उसमें पहला आर्ग्यूमेंट है लुकअप वैल्यू, जो बोल्ड है वो हमें पहले देना है। उसके बाद हम जैसे ही कोमा करेंगे ना, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट बोल्ड हो जाएगा, मतलब ये आर्ग्यूमेंट अभी देना है। फिर कोमा करेंगे नेक्स्ट, मतलब एक आर्ग्यूमेंट देने के बाद आपको कोमा देना है। ओके, इतना तो आपको समझ में आया। तो लुकअप वैल्यू मैं पहले देता हूँ, ये मेरी लुकअप वैल्यू है, कोमा मैं कर रहा हूँ, ये मैं टेबल ले रहा हूँ, ये पूरा का पूरा एग्जाम्पल मैं आपको दिखा रहा हूँ बस पहले। फिर उसके बाद मैं कोमा कर रहा हूँ, मैं कॉलम इंडेक्स नंबर दो ले रहा हूँ और मैं कोमा करके एग्जैक्ट मैच जीरो ले रहा हूँ और मैं रिजल्ट दिखाता हूँ क्या आ रहा है। रिजल्ट आ रहा है कि भाई 1001 के सामने अजय पांडे लिखा गया है। अब मैं एक्सप्लेन करता हूँ। अभी अजय पांडे यहाँ पे रिजल्ट आ रहा है, मैं डिलीट करता हूँ। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, vlookup, जब मैं vlookup लिखता हूँ सबसे पहले मुझे पूछा जा रहा है कि भाई आप क्या लुकअप करना चाहते हो, कौन सी वैल्यू है जिसको लुकअप करके आप यहाँ पे इस सेल में, ये जो सेल है जिसमें फॉर्मूला आपने लिखा है उसमें रिजल्ट दिखाना चाहते हैं। अब इस सेल में मुझे क्या रिजल्ट चाहिए, लेफ्ट साइड में देखिए मुझे चाहिए एम्प्लॉय का नाम, राइट। इस सेल में मुझे एम्प्लॉय का नाम चाहिए, ये तय है। और कौन सी वैल्यू को देख के करना है, नाम लाना है, मुझे इस वैल्यू को देख के नाम लेना है। तो ये वैल्यू जो है ये लुकअप वैल्यू होती है और ये लुकअप वैल्यू ये टेबल के लेफ्ट साइड में होनी चाहिए। सबसे पहला रूल vlookup का याद रखिए कि भाई जो टेबल है आपका उसमें ये वैल्यू लेफ्ट मोस्ट होनी चाहिए। तो आपका टेबल यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एम्प्लॉय आईडी है और इसमें left most column of the table, ये जो है left most column of the table जो है एम्प्लॉय आईडी पहला कॉलम दिखाई दे रहा है ना, यही है और आपको वही यहाँ पे लेना है लुकअप वैल्यू। तो ये पहला रूल तो हमने कंप्लीट कर लिया। लुकअप वैल्यू में ये रूल है कि याद रखना है Left most column, lookup value must be left most column of the table. तो ये जो लुकअप वैल्यू है लेफ्ट मोस्ट कॉलम है। चलो ठीक है, comma table array, table array यानी कि पूरा आपका टेबल जहां पे आपका डेटा पड़ा है, तो हमने ये पूरा का पूरा टेबल ऐसे सेलेक्ट कर लिया। अब इस टेबल को आप दो तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं, आप ये पूरा का पूरा टेबल ऐसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास डेटा बहुत ज़्यादा है तो, आगे भी डेटा बढ़ रहा है तो आपको लगता है कि डेटा आगे और भी बढ़ने वाला है, यहाँ पे आगे भी और भी आने वाला है, तो आप पूरे पूरे ए से लेकर जी तक सिलेक्ट कर सकते हैं। आप इसे ऐसा भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप इस पर्टिकुलर टेबल को एक नाम दे के भी यहाँ पे नाम लिख सकते हैं, वो आगे मैं बताऊंगा। यहाँ पे फिलहाल देखो टेबल एरे मैंने लिया है, पूरा टेबल है A one two G eleven. उसके बाद कोमा देना है, कोमा देने के बाद कॉलम इंडेक्स नंबर, वो पूछ रहा है कि भाई आपको यहाँ पे क्या चाहिए, एम्प्लॉय नेम चाहिए, तो एम्प्लॉय का कॉलम नंबर बताओ, कॉलम इंडेक्स नंबर बताओ आपके टेबल में। ध्यान से सुनिएगा, मैं आपके टेबल में बोल रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा आप ए से ही काउंट करो। अभी मेरा टेबल ए वन में पड़ा है तो मैं ए वन से काउंट करूंगा यहाँ पे, लेकिन कभी कभार मेरा टेबल कहीं पे भी हो सकता है, तो वहाँ से मुझे क्या करना पड़ेगा, काउंट करना है। तो ए से काउंट करूंगा वन, ये एक नंबर है, ये दो नंबर कॉलम, ये तीन नंबर, आपको तीन चार पाँच छः सात इस तरह से कॉलम रहेंगे। तो यहाँ पे बी कॉलम में हमें जाना है, तो कॉलम इंडेक्स नंबर है टू, बी कॉलम का डेटा लेना है, बेसिकली जाना है मतलब बी कॉलम का डेटा यहाँ पे देखना है, लेना है। कॉलम नंबर टू हमने दिया, उसका यहाँ पे नाम नहीं देंगे, नंबर देंगे। ये टेबल में उसका नंबर क्या है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर, तो उसका नंबर दो है। और मैं कॉमा करके यहाँ पे फिलहाल के लिए दो ऑप्शंस तो आपको रहते हैं, जैसे आप कॉमा करोगे, ये देखिए true approximation match, false exact match. तो मैं फॉल्स लिखूंगा तो भी चलेगा, या फिर मैं फॉल्स की जगह यहाँ पे मैं ज़ीरो लिखूंगा। फॉल्स और zero one and the same, आप जीरो लिखो तो भी चलेगा। बहुत सारे लोग फॉल्स लिखते हैं, लेकिन फॉल्स लिखने के चक्कर में कभी स्पेलिंग रॉन्ग लिख देते हैं, तो इसलिए जीरो लिख दो, काम खत्म, राइट। तो यहाँ पे आप फॉल्स लिखो या जीरो लिखो, एग्जैक्ट मैच। फिलहाल एग्जैक्ट मैच ही हमें चाहिए। अब आप बोलोगे अप्रोक्सीमेशन दिया क्यों है, फिर फिर दिया क्यों है, मैं आपको आगे बताऊँगा, ज़रूरी है उसका भी। तो यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करो और यहाँ पे एंटर करो। देखिए अब आप यहाँ पे देखेंगे अजय पांडे प्रॉपर आ चुका है। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, मैंने आपको बोला था कि left most column of the table, अगर यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी, ये जो है ना एम्प्लॉय आईडी लेफ्ट में नहीं होता, राइट, ये राइट में हो जाता। जैसे एग्जांपल ले लो, मैं एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, इसको मैंने अगर यहाँ पे राइट में रखा होता यहाँ पे, राइट, तो ये एरर यहाँ पे शो ही नहीं होगा वो, और बिल्कुल मैं रेंज भी बदलूंगा, सब कुछ बदलूंगा तो भी एरर आ जाएगा। अगर आप left most column of the table employee ID रखेंगे तो ही वो काम करेगा, क्योंकि अगर आप राइट में रखोगे तो vlookup यहाँ पे काम करने वाला नहीं है, उसके लिए अलग तरीका होता है चूज फंक्शन वगैरह यूज़ करके, राइट। लेकिन फिलहाल तो ये जो है राइट में अगर आप रखोगे तो काम नहीं करने वाला, इसको आपको लेफ्ट में रखना है। अगर आपने यहाँ पे फॉर्मूला चेंज भी कर लिया, मतलब यहाँ पे जाकर इसको, ये तो है बराबर, यहाँ पे ए वन की जगह ये टेबल आपने ऐसा भी सिलेक्ट कर लिया, ये प्रॉपर सिलेक्ट कर लिया, बी वन से टेबल स्टार्ट है हमारा अभी, तो भी आपको आंसर नहीं मिलने वाला, राइट। यहाँ पे आंसर मिलने वाला नहीं है। आपने टेबल यहाँ पे देखिए बराबर है B one two H eleven, बराबर टेबल सेलेक्ट किया, नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, याद रखिए लुकअप टेबल जिस वैल्यू को आप लुकअप कर रहे हो वो आपका left most column of the table होना चाहिए, राइट। अब यहाँ पे लेफ्ट मोस्ट में आ गया। अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, ये ए वन से स्टार्ट है टेबल, सो मैं इसको फिर से सिलेक्ट करूँगा। यहाँ पे इस फॉर्मूला में यहाँ पे रेंज चेंज करना पड़ेगा, ओके राइट। यहाँ पे अजय पांडे आ रहा है। अब दूसरी चीज़ मैंने बोला था कि इस रेंज की जगह आप कोई नाम भी दे सकते हैं। कैसे नाम दे सकते हैं, A one two G eleven की जगह नाम कैसे दे सकते हैं, मैं डिलीट कर देता हूँ इसे। नाम ऐसे दे सकते हैं, इसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं पूरा का पूरा। सिलेक्ट करने के बाद आपको ऊपर फार्मूला टैब मिल जाता है। फार्मूला टैब में यहाँ पे डिफाइन नेम, देखिए फार्मूला टैब में यहाँ पे डिफाइन नेम ऑप्शन है, या फिर डायरेक्टली आप यहाँ पे क्लिक करोगे और नाम टाइप करोगे तो भी चलेगा। नाम देते समय याद रखना है किसी भी टेबल को या किसी भी रेंज को, बेसिकली ये रेंज है हमारी, इस रेंज को नाम अगर हम देते हैं किसी भी रेंज को तो ये रेंज नाम देते समय स्पेस हम नहीं देंगे। तो मैं यहाँ पे नाम देता हूँ इसको, ये है मेरा एम्प्लॉय रिकॉर्ड, तो मैं एम्प्लॉय रिकॉर्ड नाम देता हूँ इसको, और मैं स्पेस नहीं दूंगा नाम और नंबर से स्टार्ट नहीं करूँगा। तो मैं employ record E M P underscore record इस तरह से मैं नाम देता हूँ और एंटर करूँगा। नाम देते ही मैं यहाँ पे देखिए ये ऐड हो चुका है नाम, ये देखिए आ गया ना। अब मैं बाजू में क्लिक करूँगा हट जाएगा, लेकिन जैसे मैं इसे सेलेक्ट करूँगा यहाँ पे नाम आएगा। और इसमें कुछ चेंजेस करने तो आपके लिए नेम मैनेजर ऑप्शन है। यहाँ पे फार्मूलाज टैब में नेम मैनेजर, इसमें जाकर नाम में कुछ भी एडिट करना है तो यहाँ से एडिट कर सकते हैं आप, नाम को बदलना है तो। फिलहाल मैंने नाम दिया तो आप देखिए फॉर्मूला कैसे होगा, दोबारा देखिए ईजी हो जाएगा। vlookup, ये हो गई आपकी लुकअप वैल्यू बराबर कोमा, लुकअप वैल्यू के बाद आपका टेबल एरे, ये पूरा का पूरा सिलेक्ट करना है, लेकिन अब आपको सिलेक्ट नहीं करना है, मैंने नाम दिया है तो नाम दिया तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, directly E M P record type करूँगा, ये देखिए आ गया कोमा। नाम देने के बहुत सारे बेनिफिट होते हैं, यहाँ पे टाइम सेव हो जाता है, साथ में आपको यहाँ पे फिक्स करना नहीं पड़ता है रेंज को, वो भी मैं आपको बताऊँगा। कोमा, कोमा करने के बाद column index number two comma zero, result देखो आ गया, नाम दे दिया मैंने, यहाँ पे नाम दे दिया, काम हो गया, राइट। अब मैं नाम हटाऊंगा आगे चलकर, मैं आपको दिखाऊंगा नाम हटाने के बाद हमें रेंज को फिक्स भी करना पड़ता है। अब यहाँ पे मैं ड्रैग करूंगा तो क्या सबका रिजल्ट आएगा क्या, अगर ये फॉर्मूला मैं ड्रैग करूंगा, बताओ मुझे, नहीं आएगा, ऑफकोर्स नहीं आएगा, क्योंकि अगर मैं ड्रैग करूंगा तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे देखिए नॉट अवेलेबल आ रहा है, क्यों कि यहाँ पे क्या हो रहा है, ये देखिए लुकअप वैल्यू बदल रहा है, ये डी फोर्टीन हो रहा है। यहाँ पे आप देखोगे तो ये लुकअप वैल्यू देखिए क्या आ रहा है, डी एटीन आ रहा है। हमारा lookup value D fourteen D eighteen कहाँ पे है हमारा लुकअप वैल्यू, हमारा लुकअप वैल्यू है यहाँ पे, ये डी थर्टीन है, ये देखिए डी थर्टीन, फोकस प्लीज, यहाँ पे देखिए डी थर्टीन, डी कॉलम ये है ना, ये लुकअप वैल्यू सिलेक्टेड है हमारा, D column row number thirteen D thirteen, right. So D thirteen इस वाले सेल में हमारे पास लुकअप वैल्यू है, तो डी थर्टीन ही लुकअप वैल्यू रहना चाहिए। इसके लिए इसको F4 बटन प्रेस करके फिक्स किया गया मैंने। देखिए यहाँ पे F4 बटन से क्या होता है, डॉलर साइन अप्लाई होता है, जिससे ये रेंज फिक्स हो गई, डी थर्टीन ये सेल फिक्स हो गई बेसिकली। डी थर्टीन सेल अभी चेंज नहीं होगी। जब भी मैं फॉर्मूला अभी ड्रैग करूँगा तो आप देखोगे रिजल्ट सब जगह पे आ रहा है, राइट, सब जगह पे रिजल्ट आ रहा है, लेकिन अजय पांडे रिजल्ट आ रहा है। देखिए डी थर्टीन, ये देखिए डी थर्टीन, ये देखिए डी थर्टीन, ये देखिए डी थर्टीन। हाँ, अगर मैं वन ज़ीरो ज़ीरो वन की जगह यहाँ पे वन ज़ीरो ज़ीरो टू करूँ तो यहाँ पे दूसरा विनोद सिंह उसके सामने जो आ रहा है वो आएगा। One zero zero three, one zero zero nine, तो देखिए संगीता सिंह सब जगह पे वही आ रहा है। रीज़न क्या है सब जगह पे संगीता सिंह क्यों? क्योंकि यहाँ पे कॉलम जो इंडेक्स नंबर हमने दिया है वो दो नंबर कॉलम का ही रिजल्ट सब जगह पे आ रहा है। यहाँ पे देखिए दो नंबर, यहाँ पे तीन नंबर, यहाँ पे भी देखिए दो नंबर। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे दो नंबर होना चाहिए बराबर, यहाँ पे तीन होना चाहिए, क्योंकि ये डेजिग्नेशन तीन नंबर कॉलम में। ये देखिए ना, ये हमारा टेबल है, एक नंबर कॉलम ये है हमारा, याद रखिए, दो नंबर कॉलम, तीन नंबर कॉलम, चार नंबर, ये टेबल में ऐसे कॉलम है हमारे। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे दो की जगह तीन लिखना पड़ेगा। देखते हैं ज़रा, यहाँ पे देखिए सी एस आर आ गया, डबल क्लिक, यहाँ पे तीन की जगह चार लिख के देखते हैं, फॉर्मूला को एडिट कर लो, डबल क्लिक चार की जगह पाँच लिख के देखते हैं। तो ऐसा क्या एक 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 सेल के लिए लिखते बैठेंगे? नहीं, लेकिन आंसर तो प्रॉपर आ रहा है। तो इसका सोल्यूशन क्या है ये भी मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे लोगों को ये भी आइडिया नहीं। इसका सोल्यूशन ये है कि यहाँ पे दो की जगह तीन ऑटोमेटिक हो, चार ऑटोमेटिक हो, पाँच ऑटोमेटिक हो, तो इसकी जगह हम क्या करेंगे, इसकी जगह हम एक फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे। हम इस्तेमाल करेंगे रो का फॉर्मूला। अब ये रो का फॉर्मूला क्या है, मैंने साइड में लिखा है इसलिए आपको दिखाने के लिए। रो का फॉर्मूला क्या है, यहाँ पे जूम कर रहा हूँ मैं और एंटर करता हूँ, दिखाता हूँ क्या बता रहा है रो। रो बताएगा वो रो नंबर जिस रो में आपने इस फॉर्मूला को लिखा है। बेसिकली यहाँ पे देखिए, मैं इधर लिखता हूँ इसके नज़दीक में, ये चौदह नंबर रो है तो बताएगा चौदह नंबर ही। अगर मैं इस फॉर्मूला को ड्रैग करूँ तो इसका रो नंबर क्या है, पंद्रह। तो रो ये फॉर्मूला बताता है ये रो नंबर कौन सा चल रहा है। ये रो फॉर्मूला दिखा रहा है आपको, ये बता रहा है रो नंबर सोलह है, तो ये रो नंबर बता रहा है चौदह पंद्रह सोलह ऐसा। तो वो सिक्वेंसली बढ़ते जाएगा। अगर आप नीचे नीचे रो में जाओगे तो जो भी इस रो में वो रो नंबर बीस बताएगा आपको। तो ये रो फॉर्मूला मैं अगर यहाँ पे दूँ तो काम करेगा क्या? आप बोलोगे कैसे करेगा काम सर, ये तो चौदह बता रहा है, हमें तो दो चाहिए, राइट। वो तो चौदह बता रहा है लेकिन हमें कितना चाहिए, दो। फोर्टीन बता रहा है, हमें दो चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस ट्वेल्व करेंगे। दिमाग लगाएंगे ना, हमारे पास भी दिमाग है। अगर ये फोर्टीन है तो उसमें से ट्वेल्व माइनस कर दिया तो टू आ गया, राइट। तो एंटर करो, ये देखो संगीता सिंह आ गया। अभी यहाँ पे आप ड्रैग कर लो और काम तमाम हो जाएगा। अब बोलोगे कैसे हो गया, क्योंकि यहाँ पे रो नंबर क्या बताएगा, इसको मैं सिलेक्ट करके दिखाता हूँ। ये सिलेक्ट कर लो, इतना ही पार्ट सिलेक्ट कर लो और कीबोर्ड पे एफ नाइन दबा के इसका रिजल्ट देख लो। क्या बता रहा है यहाँ पे, पंद्रह। अब अंडू करो, अंडू करने के लिए कंट्रोल जेड याद रखिए। एफ नाइन जब आप प्रेस करते हो तो फॉर्मूला का रिजल्ट वहाँ पे ही फॉर्मूला के अंदर ही दिखाई देगा। और कंट्रोल जेड जिस भी सेल्स को या जिस भी सेल्स को नहीं, बेसिकली फॉर्मूला को आप सिलेक्ट करोगे, फॉर्मूला विद इन फॉर्मूला है, उसे आप एफ नाइन करोगे तो यहाँ पे रिजल्ट दिखाता है, कंट्रोल जेड करोगे तो वो वापस आ जाएगा। तो ये रो नंबर पंद्रह है, पंद्रह में से बारह गए, कितने रह गए, फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व कितने रह गए? थ्री और हमें यहाँ पे तीन ही चाहिए क्योंकि ये तीन नंबर कॉलम ही है डेजिग्नेशन। हमें यहाँ पे क्या चाहिए? यहाँ पे बताओ क्या चाहिए हम हमें चाहिए यहाँ पे one two three four five six seven. तो सेवन कैसे आएगा? ये रो नंबर क्या है? रो नंबर है नाइनटीन। अगर मैं यहाँ पे रो फार्मूला लिखूँ आपको समझ में आया होगा, देखिए नाइनटीन आएगा, नाइनटीन माइनस ट्वेल्व कितना हो जाएगा? सेवन हो जाएगा और हमारा रिजल्ट आ गया, राइट। तो आपको ये आइडिया आ चुका है कि भाई ये vlookup आपको बस एक बार यहाँ पे किस तरह से टाइप करना है। यहाँ पे आप जो भी टाइप करोगे सबका रिजल्ट यहाँ पे आपको दिखाई देगा। वन ज़ीरो वन पे आते हैं और देखते हैं ये manager purchase male Mumbai, okay proper result आ चुका है, प्रॉपर रिजल्ट इसने पिक कर लिया है एग्जैक्टली जैसे मुझे चाहिए। ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आया तो हक से एक लाइक मांगूंगा क्योंकि मैंने मेहनत ली इस वीडियो को बनाने के लिए। तो आप थोड़ी सी मेहनत ले लो वीडियो को लाइक करने की, शेयर कीजिए और चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए कि कैसा लगा वीडियो। साथ ही में अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो एक बार फिर से बता देता हूँ, मैंने excel का कोर्स डिज़ाइन करके रखा है जो कि आप घर बैठे बैठे सीख सकते हैं। क्योंकि क्या होता है कि बहुत सारे लोग, मेरे बहुत सारे फ्रेंड है जो जॉब करते हैं तो उनको टाइम नहीं मिलता है बेसिकली कब सीखे, तो इसलिए कोर्स मैंने प्री रिकॉर्डेड वीडियोज़ में मेरे एप्लीकेशन के ऊपर रखा है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी। घर बैठे बैठे कोर्स आप सीख सकते हैं, जब चाहिए तब आप सीख सकते हैं। कोर्स का Certificate भी आपको मिलने वाला है, राइट। कोर्स कंप्लीशन का Certificate वहाँ पे मिलेगा, कोर्स की Videos रिपीटेड देख सकते हैं। और ख़ास बात यह है कि ये Videos आप इन ऐप डाउनलोड करके रख सकते हैं, जब चाहिए तब उसे ऑफलाइन मोड पे भी देख सकते हैं। तो अगर आप इंटरेस्ट हो तो डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन की लिंक दी है। अगर आप excel को इन डिटेल सीखना चाहते हो, पूरा पूरा एकदम Basic to एडवांस सीखना चाहते हो, तो जाइए डिस्क्रिप्शन में ऐप है, डाउनलोड इंस्टॉल कीजिए, वहाँ पे डायरेक्ट बाय नाउ बटन है, इनरोल कीजिए। बाय नाउ बटन पे क्लिक करते ही पेमेंट आप ऑनलाइन कर सकते हैं, पेमेंट करते ही कोर्स इंस्टेंट एक्सेस हो जाएगा, सारी प्रैक्टिस फाइल आपको वहाँ पे मिल जाएगी जो जो मैंने Videos के अंदर इस्तेमाल की, यूज़ की है। वन सिक्सटी वीडियो का ये थर्टी आवर्स का कोर्स मैंने डिज़ाइन किया excel बिगिनर्स टू एडवांस, और उसके साथ भी ढेर सारे और भी कोर्सेज है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो जाकर चेकआउट कीजिए, एप्लीकेशन के ऊपर अवेलेबल है। फिलहाल तो आगे के टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो look for the value in the left most column of the table, मैंने जो डेफिनेशन बताई थी इस डेफिनेशन में आते हैं look for the value in the left most column of the table and देखिए ये पहला सेंटेंस पढ़िए, look for the value in the left most column of the table. अब ये डेफिनेशन में इसलिए आपसे गो थ्रू करवा रहा हूँ ताकि आपको जब थियोरेटिकल vlookup इंटरव्यू में पूछे जाए तो आपको आना चाहिए बताना, राइट। इसीलिए मैं बता रहा हूँ look for the value in the left most column of the table. यहाँ पे आते हैं look for the value in the left most column of the table, वही लुकअप कर रहे हैं, राइट। उसके बाद and return the same row value that column number you specify. And return, return मतलब शो करना, शो करेगा, ये शो कर रहा है return the same row value जो कॉलम नंबर आप स्पेसिफाई करोगे। सपोज मैंने दो नंबर कॉलम स्पेसिफाई किया, यहाँ पे कॉलम नंबर टू, ये है कॉलम नंबर टू, राइट, इनका माइनस वही आएगा ना, तो कॉलम नंबर टू स्पेसिफाई किया, कॉलम नंबर थ्री फोर फाइव, जो कॉलम नंबर आप स्पेसिफाई करोगे उसका उसी रो का, जैसे ये वैल्यू है वन जीरो जीरो वन, तो दो नंबर कॉलम, तीन नंबर कॉलम, चार नंबर कॉलम, पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर कॉलम में जो वैल्यूज़ पड़ी है वो यहाँ पे डिस्प्ले करेगा। अब आपको डेफिनेशन क्लियर हो चुकी होगी। Look for the value in the left most column of the table and return the same row value that column number you specify. By default table must be sorted in ascending order, ये आगे होगा, राइट। रुकिए, ये आगे है। फिलहाल इस केस में अगर ये टेबल असेंडिंग ऑर्डर में नहीं है तो भी काम चलेगा। मतलब मेरा 1001 ऊपर भी है, सॉरी 1010 ये ऊपर भी है और 1001 नीचे है, 1001, तो भी रिजल्ट आएगा। ये देखिए रवि काले का रिजल्ट यहाँ पे आ रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये टेबल असेंडिंग ऑर्डर में नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। By default table must be sorted in ascending order क्यों दिया है ये अगर आपका सवाल है तो मैं आपको बताऊंगा डेफिनेटली। दूसरी चीज़, आपको एक बात याद रखनी है, लुकअप वैल्यू में एक तो आप अगर आप कोई रिजल्ट निकाल रहे हो, जैसे आप एम्प्लॉय आईडी वाइज एम्प्लॉय के नेम देखना चाहते हो, तो ऑफकोर्स ये यूनिक वैल्यू रहेगी। तो यूनिक वैल्यू यहाँ पे है तो आप इसके ऊपर vlookup आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। इसमें रिपीटेड वैल्यूज़ है तो भैया ये vlookup यहाँ पे, मतलब यहाँ पे 1001 है, यहाँ पे भी 1001 है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि एक ही एम्प्लॉय को दो आईडी दिए जाते हैं। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसी जगह पे vlookup अप्लाई नहीं कर सकते आप, और करना है तो उसके लिए कुछ जुगाड़ वगैरह करना पड़ता है। और जुगाड़ मैंने बहुत सारे ऑलरेडी मेरे कोर्स में पढ़ाया है, जो कि excel का एक कोर्स मैंने डिज़ाइन किया है, जिसमें vlookup के बहुत सारे Videos मैंने बताए हैं और बहुत सारे जुगाड़ भी बताए, चूज़ के साथ कैसे यूज़ करते हैं, मैच एंड इंडेक्स के साथ vlookup कैसे यूज़ करते हैं, ऐसे ढेर सारी चीज़ें मैंने उसमें बताई है। कोर्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में अगर आप मुझसे कुछ सीखना चाहते हैं, इंटरेस्टेड है, मेरी बातें समझ में आती, मैं जो पढ़ा रहा हूँ समझ में आ रहा है, तो चेकआउट कीजिए। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं और मैं आपको और भी बहुत सारी बातें बताने वाला हूँ vlookup से रिलेटेड। अब तो शुरुआत हो चुकी है, अब आपको आइडिया आ चुका है कि भाई एम्प्लॉय आईडी डालते ही यहाँ पे अजय पांडे आता है, मैनेजर, परचेस, ये सब कुछ आ रहा है, प्रॉपर है। अब यहाँ पे एक और चीज़, अगर मैंने ये रेंज नेम नहीं दिया, मैंने हटा दिया, ये रेंज नेम जो है ये मैंने हटा दिया, राइट, एम्प्लॉय रिकॉर्ड मैंने नाम दिया था ना, तो कैसे हटाऊंगा मैं, नेम मैनेजर में जाता हूँ, मैं एम्प्लॉय रिकॉर्ड यहाँ पे दिखाई दे रहा हूँ, ये डिलीट कर देता हूँ और ओके, ये देखिए ये डिलीट कर दिया। अब यहाँ पे एरर आ जाएगा क्योंकि आपने जो नाम लिखा है वो है ही नहीं। तो आप यहाँ पे क्या करोगे, इस रेंज की जगह आप इस टेबल को सिलेक्ट कर लोगे, आपको उसी टेबल को सिलेक्ट करोगे, एंटर करोगे और आप ड्रैग करोगे, तो अब क्या गड़बड़ हो जाएगी, क्या गड़बड़ हो जाएगी बता सकते हैं? एरर आ रहा है। क्यों एरर आ रहा है? क्योंकि अगेन ये जो रेंज है ये यहाँ पे A one to G eleven है, लेकिन यहाँ पे आते आते वो A six to G sixteen, ये देखिए कुछ और ही हो गया टेबल, देखिए ए सिक्स, ये हो रहा है रिलेटिव रेफरेंस, और इसे मैं करूँगा एब्सोल्यूट रेफरेंस में, इसे मैं सिलेक्ट करूँगा और फिक्स कर दूंगा। एब्सोल्यूट रेफरेंस करने के लिए इसको सिलेक्ट कर लो A one to G eleven, F four keyboard पे दबा दो, कीबोर्ड पे एफ फोर बटन दबाने से यहाँ पे डॉलर साइन आ जाते और ये डॉलर हमारे काम के हैं भाई, डॉलर सबके काम के होते हैं, यहाँ पे हमारे भी काम के हैं। और यहाँ पे देखिए ये रेंज फिक्स हो जाती है। तो अगर आपने नाम नहीं दिया है, नाम नहीं दिया रेंज को, तो आपको ऐसे फिक्स करना पड़ेगा, ये मुझे बताना था, मैंने बता दिया। नाम दिया है तो कोई बात नहीं, वो फिक्स ही रहता है नाम, तो नाम नहीं दिया तो आपको ये फिक्स करना पड़ेगा। बाकी ये चीज़ आपको पता चली है कि भाई ये कैसे करना है, ये लॉजिक समझ लो। ये रो माइनस ट्वेल्व कहाँ से आया, आपका डाउट रहेगा। एग्जाम्पल ले लो, ये अगर मैं एम्प्लॉय आईडी को लेके यहाँ पे कहीं पे रख देता हूँ और यहाँ पे मैं बोलता हूँ कि भाई अभी मुझे यहाँ पे vlookup लगाओ, तो vlookup आप अगर यहाँ पे लगाते हो तो यहाँ पे रो माइनस ट्वेल्व ही आएगा क्या, बताओ मुझे, ये लॉजिक समझ लो। कोमा करो, लुकअप वैल्यू दिया, कोमा दिया, लुकअप वैल्यू, उसके बाद पूरा का पूरा टेबल लिया मैंने ए वन से लेकर जो भी है जी इलेवन तक, उसके बाद कोमा किया और कॉलम इंडेक्स नंबर क्या रहेगा, कॉलम इंडेक्स नंबर क्या रहेगा, मैं यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर, यहाँ पे आंसर मुझे दो चाहिए, याद रखो मुझे दो चाहिए। आपको पता है एम्प्लॉय नेम दो नंबर कॉलम में पड़ा है तो दो आंसर चाहिए ही चाहिए, राइट। तो उसके लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे पहले देखोगे रो, रो का फॉर्मूला आप लगाओगे, रो में क्या आ रहा है, देखिए ये रो में देख लो क्या है, आठ आ रहा है, आठ, आठ नंबर रो में। सो आठ नंबर रो में से अगर मुझे दो लेने वहाँ पे तो कितना माइनस करना पड़ेगा, उस हिसाब से जाना है। जो रो में आप फॉर्मूला लिख रहे हो ना पहला वाला, उसको वहाँ पे देखना है कि भाई क्या आएगा। आठ, तो आठ नंबर रो में फॉर्मूला लिखा जा रहा है तो आठ में से दो गए, और एग्जैक्ट मैच के लिए यहाँ पे लास्ट में जीरो रखो और एंटर कर दो। एंटर करने के पहले एक और चीज़ करनी पड़ेगी, एफ फोर, इसे भी सिलेक्ट कर लो, एफ फोर भूलिएगा नहीं दोस्तों, ये जे सेवन और ये A one to G eleven F four करना ज़रूरी है। देखिए आ गया रिजल्ट। तो आपको ये लॉजिक समझना है कि भाई ये रो रो मैं लिखूंगा ठीक है, लेकिन आगे मैंने माइनस सिक्स यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे माइनस ट्वेल्व लिखा है, ये क्यों लिखा है? मैंने पहले वो रो नंबर देखा जिसमें मैंने ये पहला फॉर्मूला vlookup का लिखा है। तो आपका पहला vlookup का फॉर्मूला जहाँ पे लिखा जा रहा है उसका रो नंबर ले लो और रो नंबर कितना आ रहा है वो देख लो, उस रो में से ये रो देख लो, एफ नाइन करके भी देख सकते हैं, ये देख लो चौदह आ रहा है, तो इस रो में से कितना माइनस करेंगे तो हमें दो मिलेगा। सिंपल है यार, ये गणित तो आपको आना चाहिए, छोटा सा गणित है तो आपको तो आना ही चाहिए भाई। तो ये आपको क्लियर हो चुका होगा लॉजिक, राइट। अभी यहाँ पे प्रॉब्लम कहाँ कहाँ होती है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो मैंने बहुत सारी प्रॉब्लम तो यहाँ पे क्लियर की कि भाई ये जो है ना फिक्स करना बहुत ज़रूरी है, ये फिक्स नहीं करते, बहुत सारे स्टूडेंट इनको फिक्स करना भूल जाते हैं, इनको है ना लाइक इसको डॉलर साइन नहीं देते, इसको भी नहीं देते और फिर ड्रैग करते रहते। दूसरे बहुत सारे लोगों को ये लॉजिक ही नहीं समझ में आता है, बहुत सारे लोग जीरो देना ही भूल जाते हैं। तो यहाँ पे चार आर्ग्यूमेंट दे दो यार, चार आर्ग्यूमेंट। देखो पहला आर्ग्यूमेंट लुकअप वैल्यू, दूसरा आर्ग्यूमेंट टेबल एरे यहाँ पे दिख रहा है, तीसरा आर्ग्यूमेंट कॉलम इंडेक्स नंबर, चौथा आर्ग्यूमेंट ये है, राइट राइट, ये क्लियर हो चुका होगा आपको। अब क्या होता है कि बहुत सारे लोगों को लगता है कि यार मैं अभी मैं आपको बता देता हूँ, ये मैंने यहाँ से स्टार्ट किया ना ये डेटा, बहुत सारे लोगों का सपोज डेटा एक नई शीट ही इंसर्ट कर लेते हैं and I am going to put this data here. अब ये यहाँ से स्टार्ट है ये डेटा इनका, राइट, इनका डेटा यहाँ से स्टार्ट है बेटा। तो अब उनको क्या करना है, उनको ये ही चाहिए, मैं ये कॉपी कर लूँगा और मैं इधर रिजल्ट लेना चाहता हूँ, इधर लेता हूँ, चलो पेस्ट क्या करूँगा मैं, पेस्ट में जाकर ट्रांसपोज करूँगा। ट्रांसपोज पता रहेगा आपको, पेस्ट में जाकर ट्रांसपोज दिखा देता हूँ। ट्रांसपोज से क्या हो रहा है, जो हॉरिजॉन्टल लिखा है वो वर्टिकल हो जाता है, हो गया, क्या बात है। फिलहाल वन ज़ीरो ज़ीरो वन लिख दिया और अब vlookup लगाते हैं, बहुत सारे लोग vlookup लगाते हैं। अब लुकअप वैल्यू कहाँ से, ये ले लिया। अब टेबल एरे कहाँ से लेना है, अब आपका टेबल एरे यहाँ से स्टार्ट है, जहाँ से डेटा है वहाँ से टेबल एरे। आपका डेटा इधर है क्या, नहीं है, तो आपका टेबल एरे यहाँ से स्टार्ट है। कोमा कॉलम इंडेक्स नंबर आपका दो, वही रहेगा, याद रखिए दो ही रहेगा कॉलम इंडेक्स नंबर। क्यों दो रहेगा? आप बोलोगे यार ये तो A one two three four five six, ये नेम चाहिए ना हमें, सिक्स नंबर है सर, नेम, ये नेम ऑफ एम्प्लॉय चाहिए, तो ये तो छः नंबर कॉलम में नहीं। हमारा टेबल कहाँ से स्टार्ट है? हमारा टेबल स्टार्ट है ई वन से। तो ई वन से अगर स्टार्ट है हमारा टेबल तो ई वन कॉलम, ये पहला कॉलम, ई कॉलम पहला हो गया, ये दूसरा हो गया। तो यही याद रखना है आपको, इसे भी फिक्स कर लो, इसे भी फिक्स कर लो, और ये याद रखो यहाँ पे दो ही आएगा, या फिर आप वो रो वाला फॉर्मूला लगाओ, रो वाला फॉर्मूला लगाया। अब रो माइनस कितना होगा बताओ मुझे ज़रा, ज़रा बताओ, ज़रा बताओ, जिन्होंने ध्यान से सुना है वो बताएंगे, ज़रूर बताएंगे। रो माइनस वन टू थ्री फोर बताओ क्या, फाइव सिक्स, सिक्स तो नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी सिक्स से जीरो हो जाएगा, क्योंकि रो की वैल्यू अब क्या आने वाली है। अब जाके पहले चेक कर लो ना यार, आपको नहीं याद आ रहा है तो इसको रो की वैल्यू देख लो। ओ छः है, माइनस इसमें से हमें दो चाहिए भाई, कैसे भी यहाँ पे दो चाहिए, तो इसको माइनस फोर करो और यहाँ पे एग्जैक्ट मैच ज़ीरो दे दो। काम हो गया, अजय पांडे का काम हो गया और सबका काम हो गया। तो मैंने जो आइडिया दी है ना आपको, ये बेसिकली समझनी है कि ये किस तरह से काम करता है। देखिए ये जो आइडिया मैंने बताई है, ये काम करना आपको आना चाहिए, राइट। ये समझना आना चाहिए कि भाई ये कैसे करना है, राइट। अब बहुत सारे लोगों का ये डाउट रहेगा कि सर मैं vlookup को तो मैं वर्टिकली तो ठीक है मैंने लाया, लेकिन मुझे ऐसा ही नीचे डेटा दिखना चाहिए। मैं यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ इसको ट्रांसपोज, और मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी डालूँ तो यहाँ पे आ जाए। वैसे मैं hlookup आगे बताऊंगा आपको, बट यहाँ पे मुझे vlookup के ज़रिए ही यहाँ पे चाहिए, तो मैं vlookup यहाँ पे लिखूंगा। Lookup value again table array, यही है table, comma column index number, column index number यहाँ पे मैं दो दे दूंगा, फिलहाल ज़ीरो दे दूंगा और रिजल्ट आ जाएगा, आपको पता ही है। यहाँ पे मैं इसे एफ फोर करता हूँ, यहाँ पे मैं इसे भी एफ फोर करता हूँ, राइट। अब मैं एंटर करता हूँ, ये रिजल्ट बराबर आ चुका है। अब मैं ड्रैग करूँगा तो ये रिजल्ट सारा बराबर आ गया है, लेकिन अजय पांडे आ रहा है क्योंकि यहाँ पे मैंने दो रखा है। अब यहाँ पे रो का फॉर्मूला लगा के चलेगा क्या, ये मुझे बताना है। रो अगर मैं लगाता हूँ, रो नंबर है मेरा पंद्रह, पंद्रह नंबर माइनस कितना करूँगा तेरह, तो ऑटोमेटिकली वो दो दो बराबर आ जाएगा, लेकिन सब जगह पे वही आएगा, अजय पांडे आ रहा है, क्योंकि उसी रो में ना रो नंबर पंद्रह माइनस तेरह, पंद्रह माइनस तेरह, वही दो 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 ही आएगा, फिर मतलब ही नहीं। तो यहाँ पे रो नहीं, हम यहाँ पे यूज़ क्या करेंगे। अब मुझे हॉरिजॉन्टली इसे लेके जाना है तो उसे कॉलम यूज़ करना है, जो कि hlookup में आगे चलकर होगा। तो यहाँ पे कॉलम यूज़ करना होगा। अब कॉलम माइनस थर्टीन आएगा क्या? नहीं। फिर कॉलम माइनस क्या आएगा? आपको ये देखना है कि आपने ये जो पहला फॉर्मूला लिख रहे हैं ना, ये ये कौन से कॉलम है? ये है, आप बोलोगे ये दो नंबर कॉलम है। अब यहाँ पे फिर से <laughs> प्रॉब्लम है, ये दो नंबर कॉलम में इस टेबल के हिसाब से है, लेकिन ये जो है ये कॉलम जो है यहाँ से काउंट करना है, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, राइट। तो ये कॉलम फार्मूला इसके लिए काउंट करना है, कॉलम फार्मूला के लिए। कॉलम फार्मूला जो है वो बताएगा आपको सिक्स। ये देखिए कॉलम फार्मूला लिखेंगे आप रो की जगह, एफ नाइन प्रेस करेंगे सिक्स, ये छः नंबर कॉलम में आप फार्मूला लिख रहे हो। सिक्स माइनस क्या आएगा, सिक्स माइनस फोर, क्या आएगा? फोर, टू आ जाएगा और आपका रिजल्ट यहाँ पे ऐसे भी आ जाएगा। तो ऐसे हो या वैसे हो, आपको रिजल्ट कैसे निकालना है, कॉलम फॉर्मूला आप हॉरिजॉन्टल ड्रैग करते समय यूज़ करेंगे, रो फॉर्मूला ध्यान से सुनो, बहुत सारे लोग प्रैक्टिस नहीं करते इसका। ये जो सीट है ना प्रैक्टिस के लिए मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, अगेन बताता हूँ, डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन की लिंक है, वहाँ पे आपको होम टैब पे ही स्टडी मटेरियल का एक टैब मिलेगा, ऑप्शन मिलेगा, उसके अंदर यूट्यूब चैनल प्रैक्टिस फाइल मिलेगी, स्टडी मटेरियल के अंदर यूट्यूब चैनल प्रैक्टिस फाइल मिलेगी, उसके अंदर यहाँ पे इस चैनल से रिलेटेड, जिस चैनल पे आप वीडियो देख रहे हो, excel tutorial हो या लर्न मोर हो, तो उस चैनल से related Excel tutorial channel related practice file का एक फोल्डर मिलेगा, उस पर टैप करो, उसके अंदर आपको एक्सेल फार्मूला सीरीज का फोल्डर मिलेगा और उसमें ये आपको मिल जाएगा प्रैक्टिस फाइल। वहाँ से आप ये डाउनलोड करके तुरंत प्रैक्टिस करो। भाई प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, प्रैक्टिस के सिवा कुछ होने वाला नहीं है। तो ये तो बात आपको क्लियर हो चुकी कि भाई डेटा कैसे भी हो, किधर भी रखा हो, तो आपको कैसे काम करना है, राइट। तो ये क्लियर है। अब अब आगे बढ़ते हैं दूसरा एक तरीका। अब यहाँ पे आपको vlookup अप्लाई करना है, ध्यान दीजिए। यहाँ पे मुझे क्या करना है, इस वाले एग्जाम्पल पे ज़रा ध्यान, मतलब पूरा गौर कीजिए क्या मैं बता रहा हूँ। बेसिकली यहाँ पे आपको कोई कोडिंग करने की ज़रूरत नहीं, इफ कंडीशन बार बार करने की ज़रूरत नहीं, अभी इतने सारे इफ कंडीशन थोड़े लगाएंगे। करना क्या है, इंसेंटिव देना है, राइट। किसको देना है incentive? In customer sales representative को देना है, सी एस आर टीम है ये, उनको अ, उनके सेल्स के हिसाब से इंसेंटिव देना है। उन्होंने जो क्वांटिटी सेल की है, इन्होंने 66 मर्सिडीज़ बेचे हैं, इन्होंने 40 बेचे, इन्होंने 27 बेचे, मर्सिडीज़ हो सकते हैं कुछ भी एग्जांपल ले रहा हूँ, तो इतना छोटा कमीशन नहीं मिलेगा मर्सिडीज़ बेचने के बाद, शायद ये कुछ और रहेगा। तो उनको ऐसा इंसेंटिव मिलेगा, उन्होंने इतनी क्वांटिटी बेची है। जैसे क्वांटिटी ये देखिए, ज़ीरो अगर क्वांटिटी बेची है ज़ीरो से लेकर दस तक तो कोई इंसेंटिव नहीं है, याद रखिए ज़ीरो से दस तक कोई इंसेंटिव नहीं है। दस से बीस तक है तो ये ऊपर वाला हज़ार इंसेंटिव, बीस से आगे है दो हज़ार, तीस से आगे तीन हज़ार, चालीस से आगे साढ़े चार हज़ार, पचास से आगे छः हज़ार और सौ से आगे है, सौ या सौ से आगे है तो दस हज़ार, राइट। तो ये इंसेंटिव उनको मिल जाएगा यहाँ पे जो दिया है। तो इसके लिए हम vlookup इस्तेमाल करके इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, मल्टीपल इफ वगैरह लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। vlookup, मल्टीपल इफ, इन सारे फॉर्मूलाज को सीखना बहुत ज़रूरी है। मल्टीपल इफ भी लगा के आप इसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं, बट ये सारी फॉर्मूलाज आपको आनी चाहिए, लॉजिक आपको आनी चाहिए, मैजिक आपको समझना चाहिए। और अब तक का मैजिक आपको समझ में आ रहा है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरा एक्सेल का पूरा का पूरा कोर्स है, Excel mastery, Excel for professional, Excel coding course है, Excel V B A mastery programming course, तो वो भी पूरा बेसिक से मैंने बताया, हर एक चीज़ को स्टेप बाय स्टेप मैंने एक्सप्लेन किया कि भाई कब कौन से फॉर्मूलाज कहाँ पे कैसे इस्तेमाल होते हैं। प्रैक्टिस फाइल है, इन ऐप वीडियो डाउनलोड है, Certificate है, सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मिलने वाली कोर्स कंप्लीशन के साथ साथ। अगर टीचिंग स्टाइल पसंद है तो अभी जाकर इनरोल कीजिए उस कोर्स को, आ, बहुत ही कम फीस में दोस्तों, तो सीखना तो शुरू कीजिए। फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए, अभी आगे इंसेंटिव निकालना है, मैं vlookup लगा रहा हूँ। vlookup, लुकअप वैल्यू ये है मेरी, राइट, लुकअप वैल्यू ये रहेगी। लुकअप वैल्यू इस बार चेंज हो रही है, ध्यान से सुनिएगा, लुकअप वैल्यू इस बार चेंज हो रही है तो मैं इसको एफ फोर नहीं लगाऊंगा, अब उसमें क्यों लगाया था एफ फोर फिर पहले वाले एग्जांपल में, क्योंकि वहाँ पे चेंज नहीं हो रही थी, एक ही लुकअप वैल्यू थी, हम वहाँ पे खुद से मैन्युअली चेंज करते थे एक ही लोकेशन पे, लेकिन यहाँ पे लोकेशन लुकअप वैल्यू की बार बार चेंज हो रही है, तो इसे फिक्स नहीं करेंगे, कॉमा देंगे। Table array, where is my table, here it is my table, right, look at there, sales and incentive दिखाई दे रहा है, ये हमारा टेबल है इस बार राइट साइड का, और ये दोनों भी कॉलम हमने लिए। चलो इसे भी फिक्स कर लो, फिक्स करना ज़रूरी है क्योंकि ड्रैग करेंगे हम फॉर्मूला को। और उसके बाद कॉलम इंडेक्स नंबर, अब यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर कितना रहेगा, कौन सा रहेगा, बेसिकली हमें क्या चाहिए, हमें सेल्स को देख के इंसेंटिव चाहिए, तो यहाँ पे सेल्स है और इंसेंटिव, हमें चाहिए इंसेंटिव। इंसेंटिव कितने नंबर कॉलम है, एक नंबर कॉलम में, एक नंबर कॉलम में सेल्स है, दो नंबर कॉलम में इंसेंटिव है, यहाँ पे दो नंबर कॉलम। यहाँ पे हमें कॉलम नंबर बदलना बिल्कुल नहीं है, कॉलम नंबर दो ही है हमारे पास, तीन चार पाँच नहीं है, इसलिए दो लिखो। यहाँ पे रो और कॉलम फॉर्मूला की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक और प्रॉब्लम है या एक और चीज़ है जो कि समझना है, यहाँ पे हम फॉल्स नहीं लिखेंगे, यानी कि ज़ीरो नहीं लिखेंगे, ज़ीरो यानी कि फॉल्स और वन यानी कि ट्रू। तो यहाँ पे मैं ट्रू ले लूँगा या वन लिखूँगा, लेकिन अगर मैं ज़ीरो लेता हूँ तो क्या होता है, ये बोल रहा है कि भाई 66 सेल्स जो है इस टेबल में कहीं पे नहीं है। ये इस टेबल में क्या है, वो बता रहा है कि 50 से 100 के बीच में, लेकिन 66 तो हमें नहीं मिल रहा है भाई, तो हमें अप्रॉक्स मैच लेना है। क्या लेना है, अप्रॉक्स मैच। ध्यान से सुनिएगा, अप्रॉक्स मैच के लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा वन अप्रॉक्स। ओह, कहीं पे और जूम हो गया, हमारा निशाना गलत हो गया दोस्तों, ये निशाना सही है अभी। <laughs> देखिए यहाँ पे जूम कर दिया मैंने और यहाँ पे रेंज लुकअप में वन लिखा और रिजल्ट देखिए, ढैन टैडैन, ये बता रहा है कि भाई ये पचास के ऊपर वालों के लिए है, छः हज़ार रुपये आपको इंसेंटिव मिल सकता है। और अगर आप इसे ड्रैग करते हो तो सबका इंसेंटिव बताएगा, सबका सबका इंसेंटिव बताएगा। बोलेगा इसको चार साढ़े चार हज़ार इंसेंटिव, ये इसका दो हज़ार। ये देखिए ये सत्ताईस है, सत्ताईस यानी बीस और तीस के बीच में, तो इसका दो हज़ार इंसेंटिव होना मांगता है, राइट। बीस के आगे वाला जो इंसेंटिव, बीस से लेकर तीस में दो हज़ार इंसेंटिव, तो ये दो हज़ार आ गया। क्या बात है, क्या बात है। तो ये अप्रॉक्स मैच होता है, ये अप्रॉक्सीमेशन मैच, रेंज लुकअप में हमने अप्रॉक्सीमेशन मतलब नज़दीक की वैल्यू, तो 66 ये किसके नज़दीक है, 50 के नज़दीक है, राइट। आप बोलोगे अभी ये 98 तो 100 के नज़दीक है, फिर उसको 6000 क्यों, आपका डाउट रहेगा। ये 98 ये जो है ये 100 के नज़दीक है तो उसको 6000 क्यों, उसको 10000 क्यों नहीं, अप्रॉक्स है ना। लेकिन, लेकिन हम आते हैं हमारे डेफिनेशन की ओर। By default table must be sorted in ascending order. By default table must be sorted in ascending order. ये जो टेबल है हमारा table array 0, 10, 20, 30, 40, 50 and 100 ascending order में, तो उसको वो पहले जो वैल्यू मिल रही है उसी को असाइन करेगा। तो 50 के नज़दीक 98 चेक करेगा, 50 के नज़दीक ही 98, उसको दूसरा कोई मिल ही नहीं रहा है उस रेंज में, वो 100 मिल रहा है लेकिन वो 100 नेक्स्ट स्टेप में है और वो बोल रहा है कि 100 के नज़दीक तो 98, 100 से छोटा है वो, बड़ा नहीं है, राइट। 100 से बड़ा है नाइन, वन ज़ीरो वन है वहाँ पे तो वन ज़ीरो वन को वो दस हज़ार देता। अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए दिखाता हूँ वन ज़ीरो वन लेता तो दस हज़ार आ जाता। लेकिन अगर वो नाइन्टी नाइन भी है नाइन्टी एट भी है तो वो छः हज़ार ही बताएगा, क्योंकि वो असेंडिंग ऑर्डर में सेट है टेबल। और पचास से सौ के बीच में उनको छः हज़ार है, हमारा वही कंडीशन है, पचास और सौ के बीच में छः हज़ार है। सौ अगर आता है तो उसको दस हज़ार, ये इंसेंटिव है। क्लियर है ना आपको? क्लियर है। मैंने तो कोशिश की है कि भाई इस चीज़ को क्लियर करने की, राइट। तो मैं बता रहा हूँ कि भाई यहाँ पे वन ही लेना है, अगर आप ज़ीरो लेते हो तो नहीं आने वाला। यहाँ पे कब आएगा ज़ीरो? जहाँ पे एग्जैक्ट मैच हो रहा है, ये देखो चालीस है, एग्जैक्ट मैच हो रहा है, तब वो ज़ीरो वाला रिजल्ट देगा। लेकिन एग्जैक्ट मैच का कोई काम ही नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे ये जो वैल्यूज़ लुकअप वाली वैल्यूज़ है ना हमारी, ये लुकअप वैल्यूज़ ये अलग अलग वैल्यूज़ है, यहाँ पे ये अलग अलग वैल्यूज़ है, ये देखिए फिक्स नहीं है। मतलब कभी आपको ये ये जो रेंज में वैल्यू पड़ी है वो नहीं है, इस बेसिकली ये यहाँ पे जो पड़ी वैल्यूज़ है वो नहीं है, इसके रेंज में ज़ीरो टू टेन के बीच में है, टेन टू ट्वेंटी के बीच में, ट्वेंटी टू थर्टी थर्टी के बीच में, टर्की नहीं यार, थर्टी के बीच में। बहुत देर बोलने की वजह से कभी कभी कुछ भी वर्ड निकलते हैं, बट यू कैन अंडरस्टैंड. यहाँ पे आपको ये तो चीज़ समझ में आई होगी भैया और बहन जी, डेफिनेटली समझा होगा ना। तो इस बात पे एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर लो। तो फिलहाल तो आपको ये क्लियर हो चुका होगा कि भाई vlookup को इस तरीके से भी यूज़ करते हैं, और ये इतने ही तरीके नहीं हैं, vlookup के ऊपर ढेर सारे और भी तरीके होते हैं जो कि मैंने कोर्स में एक्सप्लेन किए हैं। अगर आप इंटरेस्ट हो तो ज़रूर चेकआउट करो vlookup सीखना है डिटेल में, या फिर excel डिटेल में सीखना है, प्योर टेबल सीखना है। डिस्क्रिप्शन में मेरे एप्लीकेशन के लिंक है जहाँ पे ढेर सारे कोर्सेज बहुत ही कम फीस में ऑफर में अवेलेबल है, ज़रूर चेकआउट कर लो उन कोर्सेज को और घर बैठे बैठे Certificate ले लो यार।
तो दोस्तों कैसे लगा ये vlookup का वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो आप लाइक कर दो ना यार, साथ ही में शेयर कर दो और कमेंट सेक्शन में बताओ कि भाई इसमें क्या कमी है, तो मैं इंप्रूव करूंगा आगे के आने वाले वीडियो में, वो इंप्रूवमेंट लाऊंगा, वो चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। क्योंकि ये फार्मूला सीरीज चालू है, पूरे पूरे फार्मूला सीरीज के सभी Videos नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिए हैं, एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे क्लिक करके आप सारे Videos देख सकते हैं excel tutorial चैनल के। साथ ही में मैंने पहले ही बोला है कि डिस्क्रिप्शन मेरे एप्लीकेशन की लिंक है, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर चेकआउट कीजिए, जहाँ पे ढेर सारे कोर्सेस आपको घर बैठे बैठे सीखने मिलेंगे I S O Certificate के साथ। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, लोगों को सिखाते रहना, यही कहूँगा आखिर में। Bye bye.